हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे झारखंड की शिल्पकला मूर्तिकला में एक और जानकारी को लेकर के। यहाँ पर मैंने पिछले वीडियो में यानी कि पार्ट वन में बताया था आप लोगों को प्रस्तर कला के बारे में, मरीन शिल्प के बारे में, काष्ठ शिल्प के बारे में, तो ये सब सारी चीज़ों का आप लोगों ने देख ही लिया होगा। तो आज हम लोग यहाँ से आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे जो और चीज़ें हैं जो इंपॉर्टेंट है, यहीं से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है। तो वो चीज़ है ढोकरा या डोकरा शिल्पकला, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है, तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। तो यह एक प्राचीन धातु शिल्पकला है जो झारखंड में प्रसिद्ध है और झारखंड की संस्कृति का एक अहम हिस्सा है। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ढोकरा या डोकरा शिल्पकला जो है वह झारखंड की शिल्पकला है, साथ साथ ये भारत के अन्य भागों में भी यह कला पाई जाती है। तो हम लोग यहाँ पे सिर्फ झारखंड में जो है उसके बारे में बात करेंगे। तो ये झारखंड की संस्कृति का भी एक अहम हिस्सा है और यह झारखंड में तो प्रसिद्ध है ही। आगे देखते हैं, इस शिल्पकला में मधुमक्खी से प्राप्त मोम का इस्तेमाल होता है। ये जो ढोकरा शिल्पकला है इसमें जो भी चीज़ें बनाई जाती है उसको बनाने के लिए मधुमक्खी से प्राप्त मोम जो होता है उसी का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन दोस्तों आजकल ये चीज़ बहुत महंगा हो गया क्योंकि आजकल मधुमक्खी से मोम प्राप्त नहीं हो पा रहा है, तो इसी कारण से ये आजकल महंगा हो गया है। तो ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे कि समय के साथ में ये प्राप्त नहीं होने के कारण में यह महंगा होता जा रहा है। अभी आप देखते हैं, इस कला में तांबा, जस्ता, टीन आदि धातुओं के मिश्रण की ढलाई करके मूर्तियां, बर्तन, खिलौने और अन्य जरूरी सामान बनाए जाते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि ये जो है ढोकरा शिल्पकला में तांबा, जस्ता, टीन आदि धातुओं का जो है मिश्रण को है उसको ढलाई करके मूर्ति, बर्तन, खिलौने और अन्य जरूरी सामान को बनाया जाता है। तो ये एक महीन और थोड़ी सी जटिल शिल्पकला है, तो इसी से ये चीज़ों को यूज किया जाता है। अभी यहाँ देखते हैं और झारखंड में इस कला के निपुण लोग मल्हार जाति के होते हैं। तो यहाँ पे झारखंड में बात करते हैं तो जो मल्हार जाति के लोग हैं वे इस कला में निपुण हैं, यानी कि ढोकरा शिल्पकला के लिए ये लोग निपुण हैं। झारखंड के हजारीबाग जिले के इचाक में अभी भी इस कला का उन्नत अवस्था देखने को मिलता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। देखिए हजारीबाग जिले का इचाक नामक जो जगह है वहाँ पर ये जो कला है यानी कि ढोकरा शिल्पकला है उसका भी, भी उन्नत अवस्था देखने को मिलता है, यानी कि ये अभी भी यहाँ पर प्रचलित है। अभी बहुत सारी चीज़ें जो है लुप्त होती जा रही हैं, आप लोगों को मालूम होगा ही। जो कला है, नृत्य है, वे सभी बहुत सारी चीज़ें जो हैं समय के साथ में लुप्त होती जा रही हैं। लेकिन झारखंड के हजारीबाग जिले के इचाक में अभी भी ये जो ढोकरा शिल्पकला है उसका उन्नत अवस्था देखने को मिलता है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। देखिए यहाँ पे जो है उदाहरण देखते हैं क्या है, तो मोहनजोदड़ो से प्राप्त नृत्य करती हुई लड़की की प्रसिद्ध मूर्ति। ये आप लोग पढ़े ही होंगे कि मोहनजोदड़ो से एक नृत्य करती हुई प्रसिद्ध लड़की की मूर्ति जो है पाई गई है, तो वो भी आप लोग देख सकते हैं।
तो ये चीज़ें हैं ढोकरा शिल्पकला से ये बनाया गया था। ये जो लड़के की प्रसिद्ध नृत्य करती हुई मूर्ति है वह ढोकरा कला का ही उदाहरण उदाहरण है। साथ ही साथ में अगर बात करेंगे तो धान और चावल नापने का जो पोइला होता है, ये आप लोग बहुत सारे लोग देखे होंगे। तो ये जो पोइला होता है वह भी ढोकरा शिल्पकला का ही बना होता है। तो ये जो दोनों चीज़ें वो आप लोग ध्यान रखना, जो पोइला होता है जिसे हम लोग धान और चावल नापते हैं, ये अभी भी बहुत लोगों के घरों में पाया जाता होगा। तो धान और चावल नापने का जो पोइला है वह और साथ ही साथ मोहनजोदड़ो से प्राप्त नृत्य करते हुए लड़के की प्रसिद्ध मूर्ति, तो ये दोनों चीज़ें जो है वो आप लोग एग्जाम्पल के तौर पर देखेंगे। ये है ढोकरा या डोकरा शिल्पकला का उदाहरण है। तो ये आप लोग दोनों ध्यान रखेंगे। इसी को देखते हैं, इस कला को घड़वा या घड़वा कला भी कहा जाता है। तो यानी कि ढोकरा को ही घड़वा या घड़वा कला भी कहा जाता है। तो ये आप लोग ध्यान रख सकते हैं। इस कला में कोई सामग्री बनाने की विधि को मोम क्षय विधि यानी कि लोस्ट ऑफ वैक्स प्रोसेस कहा जाता है। तो जो ढोकरा शिल्पकला है उसमें कोई भी चीज़ें बनाते हैं तो उसमें जो है मोम को यहाँ पे क्षय करके बनाया जाता है, यानी कि मोम का यहाँ पे नाश होता है, तो उसी का विधि को हम लोग कहते हैं यहाँ मोम क्षय विधि। तो इसी विधि के द्वारा ये जो सा, जो सारी चीज़ें हैं, जो ज़रूरी चीज़ें होती है, खिलौने होते हैं, वो सब उसको बनाया जाता है। तो इसको हम लोग कहते हैं लोस्ट ऑफ वैक्स प्रोसेस कहा जाता है। तो ये था आप लोगों का जो है ढोकरा शिल्पकला, जिसे हम लोग गढ़वा कला भी कहते हैं। अब एक और जानकारी यहाँ पे देखते हैं, वह क्या है, तो वह है मुखौटा शिल्प। तो मुखौटा शिल्प कला के बारे में भी हम लोग देख लेते हैं। तो मुखौटा शिल्प कला खासकर छऊ नृत्य के लिए प्रसिद्ध है। छऊ नृत्य में मुखौटा या मुकुट अनिवार्य है, इसके बिना यह नृत्य अधूरा है। तो मुखौटा शिल्प जो क्या है, तो यह खास करके छऊ नृत्य के लिए ही प्रसिद्ध है। इसमें छऊ नृत्य में मुखौटा या मुकुट का होना अनिवार्य है, इसके बिना यह अधूरा है यह नृत्य, जो कि एक फेमस डांस है, ये भी आप लोग जानते ही हैं। मुखौटा शिल्प सरायकेला, खरसावां और पूर्वी सिंहभूम में काफ़ी विकसित है। तो मुखौटा शिल्प जो है वह खास करके झारखंड का सरायकेला, खरसावां और पूर्वी सिंहभूम जिले में काफ़ी विकसित है। तो ये जो तीनों जगह हैं यहाँ पर मुखौटा शिल्प बहुत ज़्यादा फेमस है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। यहाँ पे देखते हैं थोड़ा सा और, मुखौटा को मिट्टी से बनाया जाता है और सजावट के लिए कागज़ का प्रयोग किया जाता है। मुखौटा को रंगीन करने के लिए प्राकृतिक रंग का उपयोग किया जाता है। तो जो मुखौटा होता है जिसको पहन करके छऊ नृत्य किया जाता है, तो उसको पहले मिट्टी से बनाया जाता है और उसी को सजावट के लिए कागज़ का प्रयोग किया जाता है। बहुत ही अच्छी अच्छी यहाँ पे बनाई जाती हैं। मुखौटा को रंगीन करने के लिए प्राकृतिक रंगों का उपयोग किया जाता है। तो ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे कि जो मुखौटा बनता है या मुकुट जो बनता है उसको प्राकृतिक रंग का उपयोग करके ही सजाते हैं। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे। आगे देखते हैं, छऊ नृत्य का जन्म झारखंड के सरायकेला को माना जाता है। तो ये आप लोग जानते ही होंगे कि झारखंड का जो है सरायकेला जगह, उसको छऊ नृत्य का जन्म स्थान माना जाता है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। तो छऊ नृत्य के बारे में हम लोग थोड़ी सी जानकारी को देखते हैं। तो छऊ नृत्य जो है वह तीन प्रकार के होते हैं। छऊ नृत्य के जो प्रकार वो तीन प्रकार के हैं। पहला है सरायकेला छऊ, दूसरा है पुरुलिया छऊ और तीसरा है मयूरभंज छऊ। तो ये तीनों जगहों के नाम पर ये छऊ के प्रकार हैं, तीन प्रकार हैं, सरायकेला छऊ, पुरुलिया छऊ और मयूरभंज छऊ। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ कि ये जो सरायकेला छऊ है और पुरुलिया छऊ जो है, यह मुकुट या मुखौटा, इन दोनों चीज़ों को पहन करके यह नृत्य को किया जाता है। लेकिन मयूरभंज छऊ जो है इसमें मुकुट या मुखौटा का उपयोग नहीं किया जाता है। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे कि ये सरायकेला छऊ और पुरुलिया छऊ है, इसको मुखौटा के साथ में किया जाता है और मयूरभंज छऊ को जो है वह केवल ऐसे ही किया जाता है, यानी कि बिना मुखौटा के ही किया जाता है। तो ये आप लोग इसको ध्यान रख सकते हैं। अब देखते हैं इसके बारे में और कुछ जानकारी जो है। विदेश में सबसे पहले छऊ नृत्य का प्रदर्शन सरायकेला के शुभेंदु नारायण सिंहदेव के द्वारा किया गया। ये आप लोग वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ये जो है सरायकेला के शुभेंदु नारायण सिंहदेव, इन्होंने ही सबसे पहले विदेश में छऊ नृत्य का प्रदर्शन किया हुआ है। तो ये आप लोग याद रखेंगे नाम को। साथ ही साथ यूनेस्को ने विरासत नृत्य के रूप में छऊ नृत्य को 2010 में शामिल किया है। ये भी इम्पोर्टेंट है। देखिए छऊ नृत्य को 2010 में यूनेस्को के द्वारा विरासत नृत्य के विरासत नृत्य के रूप में शामिल किया है। तो ये जो चीज़ें हैं ये मैंने आप लोगों को बता दिया, तो आप लोग ये दोनों चीज़ों को भी याद रखेंगे। तो इस प्रकार से आप लोगों ने देख लिया कि यहाँ पे जो है मुखौटा शिल्प के बारे में और ढोकरा जो शिल्पकला है, इन दोनों के बारे में मैंने आप लोगों को बता बता दिया। यहाँ से जो भी चीज़ें आप लोगों को याद करने जैसी है वो सब आप लोग याद कर लेंगे। हो सकता है यहाँ से आप लोगों के लिए क्वेश्चन पूछ लिया जाए। तो ये जो चीज़ें थी झारखंड की शिल्पकला और मूर्तिकला के बारे में जानकारी, पहला पार्ट को आप लोग देख सकते हैं और ये जो जानकारी अभी मैंने दी पार्ट टू में, ये को भी आप लोग देख सकते हैं।